हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। आ, हम ये करने वाले हैं कि अगर हम कॉल और पुट को निफ्टी के एक्सपायरी के दिन अगर लेते, जो कि आज ही था ट्वेल्थ ऑफ सितंबर थर्सडे, तो हमें प्रॉफिट होता या लॉस होता, ठीक है। तो ये आज का स्ट्रैटेजी रहेगा, इसको हम लोग बोलते हैं लॉन्ग स्ट्रैडल। चलो अब देखते हैं नाइन थर्टी के आसपास, नाइन थर्टी का मैंने ऐड करके रखा हुआ है प्रीमियम। क्यों ऐड करके रखा हुआ है नाइन थर्टी के आसपास? क्योंकि नाइन थर्टी के आसपास में कॉल का प्रीमियम और पुट का प्रीमियम दोनों बराबर थे ऑलमोस्ट, ठीक है। तो चलो अब धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट फाइव मिनट में ही आपको प्रॉफिट दिखा रहा है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, नाइन थर्टी फाइव को। ओके, हाँ, इसमें मैंने पाँच पाँच लॉट लिया, वो मैंने आपको बताना भूल गया। पाँच पाँच लॉट लिया है कॉल का और पुट का। दो सौ का प्रॉफिट, दो सौ का प्रॉफिट, एक सौ तीस का लॉस, ओ वाह, दो हज़ार चार सौ का प्रॉफिट, दो हज़ार छः सौ का प्रॉफिट, घट के हो गया छः सौ। तो आज आपको पता होगा थोड़ा सा निफ्टी में मूवमेंट आया था, इसलिए ये एक्सपेरिमेंट में थोड़ा backtesting करके देख रहा हूँ। देखो दो हज़ार का प्रॉफिट आ गया दस बज के बीस मिनट में, तीन हज़ार का प्रॉफिट दस पच्चीस में, ऑलमोस्ट चार हज़ार का प्रॉफिट आ गया साढ़े दस बजे। थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ है और थोड़ा कम हो गया, वापस से चार हज़ार के आसपास आया, फिर से कम हो गया दस पचास के आसपास, ठीक है। फ़िलहाल तो प्रॉफिट में ही चल रहे हैं। ये देखो बहुत ही ज़्यादा घट गया, तीन सौ रुपया, चार हज़ार से तीन सौ। लेकिन इसको एंड तक जाएंगे, देखते हैं कि अगर आज हमने ये स्ट्रैटेजी अपनाया होता एक्सपायरी के दिन तो हमें प्रॉफिट होता या लॉस होता, लास्ट तक देखते हैं। एक हज़ार पाँच सौ, ऑलमोस्ट दो हज़ार, फिर से सोलह सौ घट गया, आठ हज़ार, ग्यारह साढ़े ग्यारह के आसपास आठ हज़ार का प्रॉफिट दिखा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। पाँच पाँच लॉट में घट के पाँच हज़ार हो गया, तीन हज़ार हो गया, फिर से तीन हज़ार हो गया। चलो अब इसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम फ्रेम में देखते हैं, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, ठीक है। तीन हज़ार आठ सौ, अगला पंद्रह मिनट में चार हज़ार, चार हज़ार दो सौ, वाह, चार हज़ार सात सौ, ये तो बढ़ते जा रहा है।
घट गया, दो हज़ार सात सौ हो गया। डेढ़ बजे तक छः सौ रुपये में आ गए हैं प्रॉफिट, ठीक है। ओह, थ्री वन फोर्टी फाइव के आसपास दो हज़ार माइनस में चल रहे हैं, एक हज़ार माइनस। इसके बाद एक मूवमेंट आया था निफ्टी में आज, ओह अचानक से सात हज़ार हो गया, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, तीन बजे तक चौबीस हज़ार, तीन पंद्रह तक तीस हज़ार, साढ़े तीन बजे तक तीस हज़ार, तीस हज़ार हुआ होता अगर आज के दिन हमने एक कॉल और पुट को बाय कर लिया होता, अगर पाँच पाँच लॉट भी बाय किए होते। आज का प्रीमियम एक्सपायरी का दिन था और प्रीमियम तो वैसे भी सस्ते मिलते हैं। काफ़ी अच्छा रहा। देखो ये आ, होता है, हमेशा नहीं होता है, बट आज अगर लिए होते तो आज तो आपका या हमारा चांदी चांदी ही था, सोना सोना था। चलो कोई नहीं, ये एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट था एक्सपायरी के दिन। आ, तो होप ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आ, हर एक्सपायरी में शायद ऐसा नहीं होता है। चलो एक और एक्सपायरी हम लोग चेक कर लेते हैं। ये तो किस्मत था कि हमने एक्सपायरी के दिन, अगला एक्सपायरी कब है, पिछला एक्सपायरी कब था, पाँच सितंबर को था, ठीक है। पाँच सितंबर को हम लोग एक बार चेक करते हैं। पाँच सितंबर को डेट पाँच का ही रखते हैं, ठीक है। पाँच इसको हटा देते हैं, ओके। तो ये हम आ गए हैं पाँच सितंबर पिछला एक्सपायरी में। सेम स्ट्रेटजी अपनाते हैं और देखते हैं कि ये प्रॉफिट देता है कि नहीं देता है। प्रीमियम 45 और 58 चल रहा है, आसपास तो नहीं है, तो थोड़ा सा इसको बढ़ा के देखते हैं, ठीक है। फिर से जाते हैं ऑप्शन चेन में, प्रीमियम चल रहा है 53, 59, ऑलमोस्ट सेम ही है। चलो थोड़ा सा और बढ़ा के देखते हैं। 926, पाँच मिनट के बाद प्रीमियम चल रहा है, बराबर रहेगा तब लेंगे। फोर्ट नहीं, भाग गया प्रीमियम। अगला पाँच मिनट का ऑप्शन चेन देखते हैं, नाइन थर्टी के आसपास। फिफ्टी नाइन सिक्सटी थ्री, ठीक है, ऑलमोस्ट यहाँ पर तीन चार पॉइंट का ही डिफरेंस है, इसको ले लेते हैं। तो इसको हम पाँच लॉट कॉल को बाई करते हैं और पाँच लॉट पुट को बाई करते हैं। ठीक है, चलो अब एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं। नेक्स्ट फाइव मिनट में माइनस, स्टार्टिंग ही माइनस से होता है तो समझ लो कि दिन थोड़ा ठीक नहीं है। Minus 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 तीन हज़ार चल रहा है, थोड़ा सा कम हुआ है, दो हज़ार चल रहा है, चार हज़ार माइनस हो गया, दोनों में ही माइनस चल रहा है कॉलर पुट में। ओके, अगर मूवमेंट आया तो डेफिनेटली प्रॉफिट होगा, मूवमेंट नहीं आया, जब आप बाइंग करते हो और मूवमेंट नहीं आया तब थोड़ा सा खतरा है। चार हज़ार का लॉस हो रहा है, पाँच हज़ार का लॉस हो रहा है। अब थोड़ा आगे बढ़ा के देखते हैं पंद्रह मिनट में, ठीक है, तो ताकि वीडियो लंबा ना हो। छः हज़ार का लॉस, छः हज़ार का लॉस, सात हज़ार का लॉस, सात हज़ार का लॉस, सात हज़ार का, आठ हज़ार का लॉस, नौ हज़ार का लॉस, आठ हज़ार हो गया, नौ हज़ार हो गया, ऑलमोस्ट दस हज़ार पहुंच गया लॉस। दो बजे ढाई बजे तक आठ हज़ार, थोड़ा सा लॉस कम हो रहा है, आठ हज़ार हो गया। तीन बीस, तीन साढ़े तीन तक आठ हज़ार पाँच सौ का लॉस। तो साफ साफ बात है कि भाई आपको अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। हर एक्सपायरी में ऐसा किस्मत नहीं चमकता है, हर एक्सपायरी में इतना ज़्यादा मूवमेंट नहीं होता है। हमने दो एक्सपायरी किया, एक एक्सपायरी में आपको थर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ है, दूसरे एक्सपायरी में आपको आठ हज़ार का आठ हज़ार पाँच सौ का लॉस हो गया। लेकिन चलो कम से कम लॉस भी हुआ तो थोड़ा सा भी प्रॉफिट नहीं हुआ। अब समझ रहे हो, जब से हमने ट्रेड लिया तब से लॉस में ही चल रहे हैं, तो ये हो सकता है। तो इसीलिए हमेशा इस स्ट्रैटेजी को अपनाना सही नहीं है। लेकिन अगर आप अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करते हो कि हाँ भाई मुझे तीन हज़ार से ऊपर का लॉस नहीं चाहिए, चार हज़ार से ऊपर का लॉस नहीं चाहिए, आज मेरा किस्मत नहीं है, आज चलो आज लॉस लेके ही सेटिस्फाई होते हैं, तो फिर आप ठीक है। मतलब कि आपको बहुत ज़रिए होल्ड नहीं करना। चार हज़ार का लॉस हो गया, पाँच हज़ार का लॉस हो गया, तो आप ट्रेड से निकल जाओ, अब आप अगले दिन ट्रेड करो। तो बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी था, लेकिन आ, हमेशा यह प्रॉफिट नहीं दे सकता है। कंक्लूज़न तो यही है। चलो thank you for you know cooperating with me. थोड़ा वीडियो लंबा हो गया बट चलो कुछ तो सीखने को मिला। Thank you so much guys.